ध्रुव महाराज की कथा आगे चलते हुए। ध्रुव महाराज जब ही भगवान वासुदेव की सेवा कैसे करनी है नारद मुनि ने समझा दिया। फिर नारद मुनि जब समझा दिए बालक को, नारद मुनि दूसरी जगह पिताजी से मिलने गए। महाराज उत्तानपाद से, उनको भी समाचार दे देना कि आपका बेटा सुरक्षित है, चिंता मत करिए। तो राजा ने देखा नारद मुनि आया, बड़े सम्मान से स्वागत किया। भागवत में बार बार आता है, अतिथि का स्वागत कितने अच्छे से करना चाहिए। फिर नारद मुनि ने प्रश्न पूछा। नारद मुनि ने राजा से पूछा, आप इतने मायूस क्यों दिख रहे हैं? आपका चेहरा बहुत मायूस दिख रहा है, सूखा सूखा दिख रहा है, दुखी दिख रहे हैं आप, बुझा हुआ दिख रहा है चेहरा, क्या कारण है आपका इसका? उत्तानपाद बड़े ही दुख से प्रायश्चित करते हुए, मानो पश्चाताप हृदय से बोलने लगे, बोले, हे देव ऋषि, मैं ना अपनी पत्नी के पूरे प्रभाव में आके, पूरे कंट्रोल में, I am like a hen pegged husband, Joru का गुलाम बोलते हैं ना, मैं अपनी पत्नी से बहुत आसक्त हूँ, सुरुचि से, और उसकी वजह से मैंने सुनीति और ध्रुव पे अत्याचार किया। क्या अत्याचार किया? ध्यान नहीं दिया उनकी तरफ, कुछ कृपा नहीं दिखाई। मैंने तो मानो उनको अपने राज्य से एक तरीके से निकाला हुआ ही समझा, उन पे ध्यान ही नहीं देता। बोलते हैं मेरे पुत्र ने तो महल छोड़ के ही चला गया और अब वो वन में भटक रहा है, पता नहीं कहाँ होगा, कोई उसकी सुरक्षा भी नहीं कर रहा, बहुत थका होगा, भूखा होगा, और वहां पे तो इतने जंगली जानवर हैं, शायद उन्होंने उसको अटैक भी कर लिया होगा। देखो ना मैं कितना क्रूर हूं, अत्यंत क्रूर हूं। अरे मेरे बेटे की गलती क्या थी, मेरी गोद पे ही तो बैठने आया था और मैंने उसको स्वागत, उसका उसका सम्मान, उसको इच्छा पूरी नहीं करी। तो यहाँ पे हम देखते हैं उत्तानपाद बहुत ही पश्चाताप अनुभव कर रहे थे अपनी गलती का, और ये एक अच्छे लक्षण है एक ईमानदार व्यक्ति के, उसे अपनी मिस्टेक मान लेनी चाहिए और अपनी मिस्टेक के लिए रिपेंट करना चाहिए, उसको जस्टिफाई नहीं करना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं बोलना चाहिए मेरी भी क्या गलती है, परिस्थिति कुछ ऐसी थी, मुझे क्यों दोष देते हो, इसे जस्टिफिकेशन बोलते हैं। ऑनेस्ट व्यक्ति एडमिट, हाँ मुझसे गलती हुई, पहली चीज एडमिट करना चाहिए। दूसरा रिपेंट करना चाहिए, उसके लिए मन में पश्चाताप होना चाहिए। नारद मुनि ने जब उत्तानपाद के इस भाव को देखा, एक सच्चे भाव को देखा, उन्होंने उनको सांत्वना पहुंचाई, कंसोल किया। नारद मुनि क्या बोले? प्रिय राजा, कृपया अपने पुत्र के बारे में दुखी मत हो। तो अभी देखिए कैसे नारद मुनि उत्तानपाद का हिम्मत बढ़ाते हैं। बोलते हैं पहली बात, चिंता मत करो, दुखी मत हो। दूसरा बोलते हैं ध्रुव महाराज बहुत ही सक्षम, कॉम्पिटेंट व्यक्ति है, आलतू फालतू लड़का नहीं है, बहुत शक्ति वाला लड़की है, बहुत लड़का है, बहुत समझदार है।
और तीसरा बोले तो पहले तो बोले चिंता मत करो, किस आधार पर चिंता मत करो? बोले कि एक तो बहुत कॉम्पिटेंट है और तीसरी बात बोले कि वो वासुदेव भगवान द्वारा रक्षित है, रक्षा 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 में है। तो चिंता की बात नहीं है जिसकी भगवान स्वयं रक्षा कर रहे हैं। और फिर अगला पॉइंट बोलते हैं, उसकी महानता अभी तक दुनिया को मालूम नहीं है, लेकिन जल्द ही जल्द वो बहुत फ़ेमस हो जाएगा और उसकी प्रसिद्धि पूरे ब्रह्मांड में फैल जाएगी। उत्तानपाद सोच रहे होंगे, ऐसा क्या करने वाला है? नारद मुनि वो भी क्लैरिफाई करते हैं, बोलते हैं क्योंकि वो पूरा सबसे कठिन कार्य करने वाला है, वो है भगवान श्री कृष्ण का प्रेम जीत लेना। मेन थिंग वो क्या बोलते हैं? Most difficult task which is to satisfy the supreme lord और फिर ये भी बोल दिया कि जल्द ही बालक वापस आएगा। तो माता पिता के लिए ये बात नहीं होती कि वो भगवान को प्राप्त करेगा, वो तो ठीक है, लेकिन वापस आएगा कि नहीं आएगा? उत्तानपाद बोले वापस आएगा। और जहाँ तक भगवान को संतुष्ट करने वाली बात है, यहाँ लिखा गया है मोस्ट डिफ़िकल्ट टास्क देखिए, एक तरह से भगवत गीता में बताया, भगवान को प्रसन्न करना बहुत आसान है। भगवान आपकी प्रेममयी भक्ति से प्रसन्न हो जाते हैं। पत्रम पुष्पम फलम तोयम। नब्बे अध्याय के छब्बीस सत्ताईस श्लोक में बताया है। सिंपल, एक पत्ता, एक फल प्रेम से अर्पण कर दो, भगवान संतुष्ट हो जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम है प्रेम होना चाहिए ना। प्रेम हो तो एक पत्ते से भी संतुष्ट हो जाए, एक फल से भी संतुष्ट हो जाए, लेकिन हमारे हृदय में प्रेम ही नहीं होता। तो वो डिफ़िकल्ट टास्क है, प्रेम जागृत करना। तो ये सब बातें नारद मुनि ने बोली और नारद मुनि की बातें प्रोत्साहन वर्धक शब्द सुन के, शब्दों में एनकरेजमेंट था। तो ये भी बात है, शब्द कैसे बोले जाए। कभी कभी आप सत्य बोलते हैं, लेकिन उसमें भावना भी होनी चाहिए ताकि एनकरेजमेंट मिले। तो एनकरेजमेंट था और उससे उत्तानपाद को बहुत पैसिफाइड संतुष्ट अनुभव हुआ। और उसके बाद से वो सुनीति को बड़े प्रेम और स्नेह से उनके साथ डील करने लगे। और ऐसा स्पेशल सुरुचि के प्रति कुछ झुकाव दिखाना वो बंद कर दिया। और प्रतीक्षा कर रहे थे बड़ी आतुरता से कि उनका बेटा कब वापस आएगा। इस दौरान मधुवन में क्या हुआ? जैसे जैसे नारद मुनि ने बोला था, वैसे वैसे ध्रुव महाराज ने भक्ति प्रारंभ करी। बोलते, वो यमुना नदी में स्नान किया उन्होंने जब पहुँचे वहाँ पे तो और उस रात्रि को उपवास किया। और रात्रि को उपवास करके फिर उन्होंने भगवान कृष्ण की उपासना शुरू करी। छोटे बालक थे, लेकिन अत्यंत तपस्या करी। तो कभी कभी लोग बोलते हैं अभी तो मैं छोटा हूँ, तपस्या करने की ज़रूरत क्या है? लेकिन यहाँ पे एक उदाहरण है, ध्रुव महाराज छोटे बालक थे, लेकिन इंटेंस ऑस्टेरिटी, सीवियर ऑस्टेरिटीज तपस्या करी भगवान को प्रसन्न करने। कुछ भी कठिनाई अपने ऊपर लेनी पड़े लेंगे।
और क्या क्या तपस्या करी? पहले महीने में उन्होंने तीन दिन में एक बार केवल कपितः नामक फल खाए। कुछ फ्रूट्स, बेरीज ये वगैरह फल खा के जो होता है ना, केवल तीन दिन में एक बार खाए। फिर दूसरा महीना आ गया, उन्होंने अपना उपवास की जो अवधि थी, तपस्या और बढ़ा दी। सूखी घास खाने लगे और पत्ते खाने लगे छह दिन में एक बार। तीसरा महीना जब ये आ गया तो नौ दिन में एक बार पानी पीने लगे। चौथे महीना आ गया तो बारह दिन में एक बार सांस लेने लगे। खाना भी बंद कर दिया, पीना भी बंद कर दिया, पानी पीना। फिर उसके बाद ध्रुव महाराज ने अपनी सांस पूरा कंट्रोल कर दी तो अपना सांस उनका मन पूरी तरह से बंद करके, कंट्रोल करके पांचवा महीना बिताया और बोलते हैं एक पांव पे खड़े हो गए उस समय, मानो एक पांव उनका पिलर के समान हो और बिल्कुल मोशनलेस, हिल नहीं रहे थे, एक ही स्थान पे खड़े रहे। तो इस प्रकार से पांचवा महीना बीता और फिर उन्होंने भगवान वासुदेव पे, देखिए केवल शारीरिक तपस्या नहीं थी, भगवान वासुदेव पे उनके सुंदर रूप पे ध्यान लगाया बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के। और क्योंकि इतने अच्छे से ध्यान लगाया, हवा, पानी, भोजन सबको साइड में रखते हुए पूरा ध्यान भगवान के ऊपर, तो भगवान को अपने हृदय में मानो कैप्चर कर लिया, कैद कर लिया अपने मन में। और क्योंकि वो भगवान विष्णु को पूर्ण ध्यान से अपने मन में लेके बैठे थे, कंसंट्रेशन स्ट्रांग था, इसलिए बोलते हैं मानो भगवान उनके चित्त में बैठ गए हों, इसलिए ध्रुव महाराज इतने भारी हो गए जैसे भगवान, भगवान के अंदर सारे यूनिवर्स होते हैं, सोचिए भगवान कितने भारी होंगे, तो वो सारा वेट ध्रुव महाराज में आ गया। और उसकी वजह से कि ध्रुव महाराज इतने भारी हो गए, ध्रुव महाराज जहां पे खड़े थे उनके अंगूठे के प्रेशर से पूरी पृथ्वी अपने स्थान से हिलने लगी और उनकी हवा सारी की सारी रुक गई, क्योंकि सारी हवा मानो कैद हो गई उनके अंदर। तो जितने भी देवता थे और स्वर्ग के निवासी थे और सभी ग्रहों के निवासी थे, उनका दम घुटने लगा। बोले तीनों लोक कांपने लगे और सारे के सारे देवता तब भगवान विष्णु के पास गए और बोले, हे भगवान, हमने कभी ऐसा सफोकेशन अनुभव नहीं किया है, आप सभी प्राणियों के आश्रय हैं, इसलिए हम आपके पास आए। तो देखिए बड़ी सुंदर बात है, देवता हमेशा कभी-कभी एक आध स्टोरी आती है, कभी देवता ने गलती करी, कुछ करी, इंद्र ने गलती करी, ये गलती करी, लेकिन ओवरऑल देवता हमेशा आश्रय के मूड में रहते हैं। वो जानते हैं कि भगवान ही एकमात्र आश्रय है, कृपया हमें इस संकट से बचाइए, ऐसा उन्होंने प्रार्थना किया।
भगवान से। भगवान विष्णु ने देवताओं को आश्वासन पहुँचाया, कृपया चिंता मत कीजिए। ये जो परिस्थिति हुई है, ध्रुव महाराज की कठिन तपस्या के कारण हुई है, जो पूर्ण रूप से अपना ध्यान मुझमें केंद्रित किया है और मुझको अपने मन में धारण किया है। मैं जाऊँगा, उसको रोकूँगा और आप सबकी रक्षा करूँगा। इस प्रकार से देवताओं का सारा भय चला गया और वो अपने अपने घर में चले गए। अपने अपने घर प्लैनेट्स जहाँ से भी आए थे। और भगवान विष्णु गरुड़ जी पे विराजमान होके मधुवन में गए अपने प्रिय भक्त ध्रुव को मिलने के लिए। ध्रुव उस समय पूरी तरह से मेडिटेशन में बैठे थे और भगवान के सुंदर रूप को देख रहे थे अपने मन में, ध्यान में। लेकिन सडनली जब भगवान में आए वहाँ पे, सामने भगवान आए हैं, ध्रुव का मानो ध्यान टूट गया हो, क्योंकि मानो ध्यान भगवान उनके ध्यान से सामने आ गए हैं अभी। उन्होंने आँख खोली और देखा भगवान सामने खड़े हैं। बोलते हैं जब भगवान के दर्शन करते हैं ना, भगवान के दर्शन में इतनी करुणा, इतनी कृपा, इतनी काइंडनेस होती है कि भक्तों का हृदय संतुष्टि से, आनंद से और कृतज्ञता से भर जाता है। Full satisfaction, full joy and gratitude. देखिए सेटिस्फेक्शन एक तरह का आप नेगेटिव से ज़ीरो में आ गए, फिर जॉय मतलब पॉजिटिव और आनंद, और ग्रेटिट्यूड कृतज्ञता हो गई। तो बोलते हैं जब इस प्रकार से भाव आ गए, इतना ग्रेटिट्यूड हो गया, तो ध्रुव महाराज इतने भाव विभोर हो गए, इतने ओवरवेल्म्ड हो गए। ध्रुव ने पहले तो भगवान को प्रणाम किया एक डंडे के समान, दंडवत प्रणाम। और जब वो भगवान को देख रहे थे, इतने एक्सटेसी में थे, मानो भगवान के माधुर्य रूप को अपनी आँखों से पी रहे हैं और मानो भगवान के चरणों को अपने मुख से चूम रहे हो और अपने हाथों से आलिंगन कर रहे हो, इतना उस रूप का आनंद ले रहे थे। आँखों से अमृत पी रहे थे, अपने मुख से उनके चरणों को चूम रहे थे, अपने भुजाओं से आलिंगन करना चाह रहे थे। और ध्रुव के मन में इच्छा हुई कि भगवान कुछ तो बोलना चाहिए, कुछ तो प्रार्थना करनी चाहिए, लेकिन उनको पहली बार जीवन में अनुभव हो रहा है भगवान के सामने आया तो एक्सपीरियंस नहीं था। ऊपर से वो शास्त्र के श्लोक याद करके नहीं आए थे कि भगवान आएँगे तो क्या बोलना है, तो नॉलेज नहीं, नॉलेज नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है और प्रॉपर वोकेबलरी नहीं था, शब्द नहीं मालूम थे कि भगवान को किस भाषा में कैसे स्तुति की जाती है। होता है ना हमारे भी जीवन में, कभी कुछ सेवा करने को बोल दो, नॉलेज नहीं, एक्सपीरियंस नहीं, वोकेबलरी नहीं है। लेकिन ध्रुव की बड़ी तीव्र इच्छा थी और वो कर नहीं पा रहे थे। तो भगवान ने अपना शंख जो है ध्रुव के मस्तिष्क पे लगाया और जैसे ही भगवान का शंख स्पर्श किया, वो बालक जो था पूर्ण रूप से उसके अंदर वेदों का सारा ज्ञान प्रकाशित हो गया।
और सारा भगवान को अच्छे से समझ गए और उनके अंदर एबिलिटी भी आ गई भगवान की स्तुति करने की। एक होता है नॉलेज आना, लेकिन उसके बाद कैसे बोलना है, वो सब भी समझ में आ गया क्या बोलना है। तो यहाँ पे हम देखते हैं अगर एक भक्त की सच में इच्छा है भगवान की सेवा करने की, तो भगवान उसको वो एबिलिटी देते हैं वो सेवा करने की। ददामी बुद्धि योगम तम, भगवान टेंथ चैप्टर के टेंथ और इलेवेंथ श्लोक में ये बात बोलते हैं। और इसलिए हम जा, और फिर इलेवेंथ चैप्टर में और कहीं श्लोक, कहीं चैप्टर में भगवान बोलते हैं कि एक व्यक्ति की एबिलिटी मुझसे आती है, तो एक भक्त की एबिलिटी प्रार्थना करने की भी भगवान से आती है। फिर ध्रुव, ध्रुव महाराज ने बड़ी सुंदर सुंदर स्तुति करी। आइए देखते हैं कौन कौन सी प्रार्थना करी। सबसे पहले तो भगवान बोलते हैं, आप सॉरी ध्रुव बोलते हैं, आप सर्वशक्तिशाली हैं और आपकी आध्यात्मिक शक्ति से आपने मेरे अंदर ये वाणी की क्षमता जागृत की है और मुझे इस लायक बनाया है कि मैं आपकी स्तुति कर सकूं। तो पहले तो भगवान को पूरा श्रेय देते हैं कि मैं जो बोलने वाला हूं प्रार्थना है उसकी शक्ति भी आपकी कृपा से आ रही है। फिर बोलते हैं आप पूरे ब्रह्मांड के सृष्टा, सृष्टि करने वाले मेन तो आप हैं, और सृष्टि ही नहीं करते, सबके हृदय में परमात्मा के रूप में निवास करते हैं। इसको भी एक्नॉलेज करते हैं, मतलब कण कण में बसे हुए हैं आप। फिर उसके बाद भक्ति की महिमा बताते हैं, बोलते हैं भगवान आपकी भक्ति का जो सुख है वो स्वर्ग और मोक्ष के सुख से भी ज्यादा है। बहुत सुंदर बात है, आपकी भक्ति का सुख स्वर्ग और मोक्ष के सुख से भी ज्यादा है, इसीलिए मेरी केवल एक इच्छा है। अगली बात बोलते हैं, मुझे आपके शुद्ध हृदय वाले भक्तों का संग चाहिए ताकि लगातार भक्ति में लगा रहूं। और उस संगति में क्या चाहिए मेरे को? मैं लगातार उस संगति में आपकी लीलाओं का अक्सर प्रवाह होता है, चर्चाएं होती हैं, तो मैं लगातार वो श्रवण करता रहा हूं लीलाओं का, उनकी संगति में। और इससे फायदा क्या होगा? बोलते हैं इस जगत की सारी पीड़ाओं से मुक्त हो जाऊंगा। मतलब वो पीड़ाओं में रहते हुए भी पीड़ाओं का प्रभाव नहीं होगा। और फिर उसके बाद बड़ा सुंदर उदाहरण देते हैं, बोलते हैं एक गाय जो है, अगर एक बछड़ा है उसे कुछ ज्ञान नहीं है इस दुनिया का, लेकिन गाय उसको दूध देती है और उसको जंगली जानवरों से रक्षा भी करती है, जबकि वो बछड़ा कोई गाय की सेवा नहीं करता, प्रेम है। बोले इसी प्रकार से हे भगवान आपकी अपने भक्तों पे कृपा रहती है। अगर आपके भक्त भौतिक इच्छा से भी आपकी सेवा करते हैं फिर भी भगवान आपने नजर रखते हैं, उनका पोषण करते हैं, उनकी रक्षा करते हैं।
और ये बात क्यों बोले ध्रुव महाराज? क्योंकि ध्रुव महाराज ने भगवान की भक्ति एक भौतिक इच्छा से करनी प्रारंभ करी थी। उनको ब्रह्मा से भी बड़ा राज्य चाहिए था, लेकिन छह महीना भक्ति करने के बाद अब भगवान के जब दर्शन किए, ध्रुव महाराज अपनी सारी भौतिक इच्छाएँ भूल गए और अब वो मांगना भी नहीं चाह रहे थे जिस इच्छा को लेके आए थे। एक तो वो इच्छा त्याग दी और जो अपनी सौतेली माँ, सौतेले भाई के प्रति बदले की भावना थी वो भी त्याग दी। उनको केवल भक्ति करनी थी और भगवान के प्रति शुद्ध प्रेम चाहिए था। तो ये एक उदाहरण है कि जो सिंसियर भक्ति करता है उसके मन में सारा एनवी, लालच, द्वेष, एनवी और ग्रीड और सारे भौतिक विचार और महत्वाकांक्षाएँ समाप्त हो जाती हैं। भौतिक महत्वाकांक्षाएं, देखिए महत्वाकांक्षा, एम्बिशन होना जरूरी है, भक्ति में भी एम्बिशन होना जरूरी है भगवान की सेवा के लिए, लेकिन भौतिक महत्वाकांक्षा, भौतिक ambitions not of much use, कोई फायदा नहीं उसका। इसलिए एनवी खत्म, ग्रीड खत्म, मटेरियल, भौतिक विचार, भौतिक एम्बिशन सब खत्म। और ध्रुव की प्रार्थनाओं से संतुष्ट होके भगवान बड़ी ही कृपा से ध्रुव को बोलते हैं, हे राजकुमार, मेरी आशीर्वाद है कि तुम्हें अत्यंत भाग्यशाली जीवन मिले, ऑल फॉर्च्यून में शावर अपॉन you. और ध्रुव बोलते हैं, मुझे मालूम है तुम्हारे हृदय में क्या इच्छा है, तो अभी आप पूरी पृथ्वी पे राज करोगे छत्तीस हजार सालों के लिए आपके पिताजी की रिटायरमेंट के बाद, और इस पूरी अवधि में आपका शरीर, आपकी इंद्रियाँ बहुत स्ट्रांग रहेंगे। और एक बात बोल दूँ, आपका जो भाई है उत्तम, वो एक समय पे मृत्यु को प्राप्त करेगा, शिकार करने जाएगा तो उसकी मृत्यु हो जाएगी। उसके तभी बाद में उसकी माता सुरुचि भी एक वन की अग्नि में जल के भस्म हो जाएँगी, उसके लिए जब ढूँढने जाएँगी उसको। और ये पूरा सृष्टि रूल करने के बाद, सॉरी, ये पूरी दुनिया पे जो आप राज करेंगे पृथ्वी पे, उसके बाद आप मेरे ही प्लेनेट में आ जाएँगे और उस प्लेनेट का नाम होगा ध्रुवलोक। और ये जो है पूरा ब्रह्मांड विनाश होने के बावजूद भी ये जो है इसका विनाश नहीं होता। इनफैक्ट सारे के सारे नक्षत्र, सारे के सारे ल्यूमिनरीज इसी की प्रदक्षिणा करते हैं। ये कहने के बाद भगवान विष्णु अपने धाम चले गए, गरुड़ पे विरा-, गरुड़ जी पे विराजमान होके, और ध्रुव ने दर्शन किया और भगवान ने ध्रुव जी को ये ध्रुव लोक दे दिया, जो इस भौतिक जगत में भगवान विष्णु का अपना प्लेनेट है, जहाँ भगवान विष्णु भी रहते हैं। और उस प्लेनेट पे एक क्षीर सागर, मिल्क ओशन है, उसके अंदर एक आइलैंड है श्वेत द्वीप, और बोलते हैं जब पूरा यूनिवर्स डिस्ट्रॉय होता है, ध्रुव लोक हमेशा डिस्ट्रॉय नहीं होता, और जैसे कि वैकुंठ डिस्ट्रॉय नहीं होते। तो यहाँ पे हम देखते हैं ये पूरी सुंदर लीला, ध्रुव को इतना बड़ा आशीर्वाद मिला। तो पहले ध्रुव के अंदर एक बदले की भावना थी सुरुचि और उत्तम के प्रति, लेकिन उनका हृदय परिवर्तित हो गया। इनफैक्ट उनको पश्चाताप होने लगा, मैं कैसे नीच इच्छाएँ लेके आया था। ऐसा अगेन बात आ रही है, जैसे उत्तानपाद के अंदर ऑनेस्टी थी, पश्चाताप था, ऐसे ध्रुव के अंदर भी ऑनेस्टी थी, पश्चाताप था, और ये बहुत नेचुरल है भक्तिमय हृदय के लिए। तो इस प्रकार से ध्रुव ने कोई ग्रज नहीं रखा और भक्ति का लाभ उठाया। तो ये लीला के माध्यम से हम भी अपने मन में एक चिंता कर चिंता नहीं, चिंतन कर सकते हैं, एक इंट्रोस्पेक्ट कर सकते हैं कि जब भी हमारे जीवन में कोई बड़ा लक्ष्य प्राप्त करना हो तो हमारे जीवन में क्या क्या ऑब्स्टेकल्स आती है। ध्रुव महाराज के जीवन में ऑब्स्टेकल्स आए तो उनके जीवन पे रिफ्लेक्ट करते हुए हम भी सोच सकते हैं हमारे जीवन में क्या ऑब्स्टेकल्स आती है। तो इस प्रकार से ध्रुव महाराज की कथा, ध्रुव महाराज को ध्रुव लोक भी प्रॉमिस किया गया और छत्तीस हजार साल उनको यहाँ पे रहना है। अच्छा, इसके बाद आगे क्या हुआ? अभी यहाँ पे हम देखते हैं ध्रुव महाराज ने क्या भाव रखा ये सब आशीर्वाद मिलने के बाद और जब वो अपने पिताजी के पास वापस गए। देखिए, इस छह महीने के लिए अंदर ही ध्रुव महाराज ने भक्ति को इतने अच्छे से किया कि उनको भगवान मिल गए थे। इतने अच्छे से उन्होंने डिटर्मिनेशन से भक्ति किया था। बहुत सुंदर बात आ रही है यहाँ पे। Six months, such a big success. उनकी इच्छाएँ पूरी हो गई थी, लेकिन भौतिक इच्छा पूरी होने के बावजूद वो अंदर से उनको कोई तो दुख था। क्या दुख था? उनको बहुत ही लज्जित अनुभव हो रहा था, अशेम्ड, बहुत ही गिल्टी अनुभव हो रहा था, फीलिंग हो रहा था, और उनको बहुत ही पश्चाताप हो रहा था कि मैंने ये इच्छा क्यों रखी। बोले मुझे तो भगवान का संगति मिलने की लायकियत ही नहीं थी। तो बड़ा सुंदर भाव है, हमें जब कुछ नहीं मिलता तो हम सोचते हैं अरे हमें मिलना चाहिए, हम लायक हैं उसके, लेकिन ध्रुव देख रहे हैं इतना ऊँचा मिल गया, सोच रहे हैं हम तो उसके लायक ही नहीं थे। तो इससे मालूम चलता है कि आप कितना भक्ति में हैं। अगर हम अपने आप को लायक समझते हैं तो मतलब हम भक्ति में नहीं हैं, और अगर हम अपने आप को लायक नहीं समझते, सच में सच्चे दिल से ह्यूमिलिटी है, तो हाँ, then we know that सच में भक्ति में प्रगति हो रही है। तो आ, बड़ा ही विनम्रता से ध्रुव महाराज अपने आप से बोलने लगे, बोले मैं कितना अभागा हूँ और कितना बड़ा मूर्ख हूँ, अपने आप को अनफॉर्चुनेट और फुलिश बोलते हैं। <laughs> कौन बोलेगा इतना बड़ा लोक मिल गया, भगवान आगे सामने छत्तीस हजार का राज दे दिया, उसकी सौतेली माँ अग्नि में भस्म हो जाएँगी, तो सौतेले भाई की मृत्यु हो जाएगी, ये सब सुनने के बाद तो सोचना चाहिए ना अरे वाह कोई कंपटीशन ही नहीं रहेगा। लेकिन ध्रुव सोच रहे हैं मैं कितना अभागा और मूर्ख हूँ।
अगर मैंने नारद मुनि के एडवाइस को स्वीकार कर लिया होता, उन्होंने मुझे बोला था ये सब इच्छा छोड़ दो, बाद में पछताओगे। बोले, मैंने नारद मुनि की बात नहीं सुनी और भौतिक चीजों का प्रलोभन रखा और बदले की भावना रखी, ग्रीड एंड एनवी, और मैंने अपने भाई को अपना दुश्मन समझा और मैंने भौतिक समृद्धि, प्रतिष्ठा, नाम कमाने के लिए इच्छा रखी। लेकिन आप भगवान देखो, भगवान ने मुझे अपना पर्सनल सेवा का मौका दिया। मैं एक मूर्ख व्यक्ति हूँ जिसने कुछ टूटे हुए few grains of broken rice, एक कोई जैसे मानो कोई सामने राजा आ गया हो, राजा बोलता है कुछ भी मांग, और आप बोलते हैं एक मुट्ठी भर चावल दे दो। ऐसे व्यक्ति को मूर्ख बोलेंगे ना, अरे सब कुछ दे सकता है, आपको महल दे सकता है, चावल के बड़े बड़े गोडाउन दे सकता है, आप एक मुट्ठी भर चावल मांगते हैं। ध्रुव महाराज बोलते हैं मेरी परिस्थिति कुछ ऐसी थी। तो हम भी अगर भक्ति करते करते दूसरों के प्रति नेगेटिव फीलिंग रखेंगे तो हमें भी पछतावा होगा ध्रुव की तरह। तो मैच्योरिटी मतलब no grudge towards the envious. फिर ध्रुव महाराज मधुवन से वापस गए अपने परिवार से मिलने, और जैसे वो पिताजी के महल के नजदीक आ रहे थे, एक संदेश वाहक ने जाके उत्तानपाद को बताया कि ध्रुव महाराज वापस आ गए हैं। राजा को विश्वास नहीं हुआ, छह महीने अकेला जंगल में भटकने के बाद पुत्र पुत्र आ रहा है और इतना भाग्यशाली वो फील कर रहे थे अपने आप को। और उनको याद आया, नारद जी ने बोला था ऐसा होगा, नारद जी की बात सत्यवाणी हो गई। बड़े ही आनंद से उन्होंने एक जो संदेश लेके आए थे उनके सिपाही, उनको एक नेकलेस दिया गिफ्ट में, जो उनके हाथ में आया महँगे से महँगा नेकलेस दे दिया उन्होंने। और उत्तानपाद अपने रथ के ऊपर तेजी से शहर के बाहर आए, अपने मंत्री मित्रों को लेके। शंख बज रहे हैं, ढोल बज रहे हैं, बांसुरियाँ बज रही हैं, वैदिक मंत्रों का उच्चारण हो रहा है। सुनीति भी एक पालकी में बैठ के बाहर आई और और सुनीति का देखो ना, एक बड़ा ही पवित्र उनका व्यक्तित्व था, व्यवहार था। तो ऐसा नहीं कि वो सुरुचि को छोड़ आई, उन्होंने व्यवस्था करी कि सुरुचि और उत्तम भी एक पालकी में बैठ के साथ में चले। और ध्रुव महाराज को दूर से आता देख उत्तानपाद अपने रथ से उतरे और बड़े स्नेह से पुत्र को गले लगा दिया। और ध्रुव देखिए, अब कोई मामूली लड़का नहीं था, महान भक्त जिनको भगवान विष्णु ने टच किया है, उनका शरीर एक तरह से दिव्य था और उनकी लॉन्ग चेरिश्ड जो डिजायर थी वो फुलफिल हो गई। राजा ने अपने पुत्र का आलिंगन किया और उनको जब आलिंगन किया ये किसकी? राजा की इच्छा थी, लॉन्ग इच्छा थी कि कब पुत्र आएगा उसका आलिंगन करो, because पिछली बार गोद में बैठने को नहीं दिया था ना, तो अब पूर्ण प्रेम बरसाएँगे। और जब आलिंगन किया तो बोले उनके नेत्रों से मानो ध्रुव का स्नान हो रहा हो। और ध्रुव ने बड़े सम्मान से, ऐसा नहीं कि डींग मारते आ रहे हैं, हाँ हमको निकाल दिया था महल से, ध्रुव बड़े सम्मान से अपने पिता और माता के चरण स्पर्श किए, सुरुचि के भी चरण स्पर्श किए, अपनी माँ मान के। मन में थोड़ा सा भी द्वेष नहीं था और इस प्रकार से ध्रुव में कोई नेगेटिव फीलिंग नहीं थी। और सुरुचि ने जब देखा ये मेरे चरणों में भी गिर रहा है, ऐसा सुरुचि ने उसको आलिंगन किया और सुरुचि के नेत्रों से भी ध्रुव का स्नान हो गया। और सुरुचि ने आशीर्वाद दिया, तुम्हारी लंबी उम्र हो मेरे बच्चे। और सुरुचि जबकि ध्रुव से पूरा हेट करती थी पहले और चाहती थी कि वो मर जाए, अब इतना प्रेम बरसा रही थी, इतना प्रेम और लंबी आयु का आशीर्वाद भी दे रही थी। और ये सुरुचि का परिवर्तन कैसे हुआ? सुरुचि ने तो भक्ति नहीं करी, क्योंकि सुनीति का हृदय इतना करुणामय था, इतना काइंड हार्टेड थी, सुनीति के प्रेम से सुरुचि का परिवर्तन हुआ। और वही नहीं, ध्रुव की भक्ति का प्रभाव था। ध्रुव की भक्त, ध्रुव जैसे, ध्रुव में ऐसा भक्ति का तेज था कि किसी के हृदय में भी प्रेम उत्पन्न हो जाएगा उसके प्रति। और फिर दोनों भाइयों ने एक दूसरे को आलिंगन किया, उत्तम और ध्रुव ने। और दोनों जब आलिंगन किए तो उनके अश्रुओं से, उनके नेत्रों से अश्रु प्रवाह हो रहे थे। दोनों में कोई कड़वाहट नहीं रही एक दूसरे के प्रति। तो ये बहुत सुंदर बात है, कैसे दोनों के भाव बदल रहे हैं एक दूसरे के प्रति, इतना परिवर्तन है हृदय में। और बोलते हैं, जैसे पानी, जल का स्वभाव होता है वो ऊँची स्थिति से हमेशा नीचे की तरफ फ्लो होता है, जल का स्वभाव होता है ऐसा। जैसे जल का ऐसा स्वभाव होता है कि वो ऊँची परिस्थिति से it goes towards gravity, उसी प्रकार से एक, एक सौम्य स्वभाव के भक्त को देख के, अ जेंटल डिवोटी, सबका उनके प्रति नेचुरली प्रेम जागता है। इसलिए सुनीति ने ध्रुव को आलिंगन किया और सुनीति, सॉरी, सुरुचि और उत्तम ने प्रेम दिया। और सुनीति तो माँ ही है, उनको तो करना ही है प्रेम। सुनीति ने, सुनीति ने प्रेम किया, बोले सुनीति के लिए तो ध्रुव उनके प्राणों से भी अधिक प्रिय था। और सुनीति के मन में जितना दुख छाया हुआ था इतने महीनों से, वो सब इतने महीनों का, वर्षों से, क्योंकि सुनीति को तो कोई प्रेम करता ही नहीं था महल में, वो सारा दुख खत्म हो गया, पूर्ण संतुष्टि हो गई। और अब तो सुनीति कोई मामूली बालक की माँ नहीं थी, एक बहुत बड़े हीरो की माँ थी, बड़ा काम करके आए हैं।
और बोले, सुनीति के स्तनों से दूध प्रवाह हो रहा था, नेत्रों से अश्रु प्रवाह हो रहे थे और ध्रुव का पूरा शरीर उससे पूरा गीला हो गया, मानो स्नान करा दिया उस प्रेम से। और ये बड़ा ही मंगलमय था ये। जैसे कि एक अभिषेक कर रही हो माँ स्वयं अपने पुत्र का और इंगित कर रही हो दुनिया को, अब ये ध्रुव का राज्य अभिषेक होगा, ये पिता की गद्दी पे बैठेगा, पिता की सिंहासन पे बैठेगा। और सारे के सारे लोग सुनीति की प्रशंसा करने लगे। देखिए, माँ की प्रशंसा होती है, पुत्र कुछ अच्छा करे तो। बोले, क्या भाग्य है, आपका पुत्र इतना गुम गया था, वन में चला गया था, उसके लंबे समय वापस आ गया सुरक्षित। सुनीति को बोलते हैं, ज़रूर आपने भगवान की अच्छी भक्ति की होगी, उपासना की होगी, भगवान ही तो अपने भक्तों की सभी संकटों से रक्षा करते हैं। तो कोई ध्रुव की प्रशंसा कर रहा था, कोई सुनीति की प्रशंसा कर रहा था, और उत्तानपाद बड़े खुश हो गए ये सब देख के। और उत्तानपाद ने ध्रुव और उत्तम को एक हाथी पे बिठाया और महल की तरफ़ पूरा प्रोसेशन आया, मतलब शहर की तरफ़, क्योंकि शहर के बाहर गए थे ना उनको स्वागत करने के लिए, तो शहर की तरफ़ आया। और शहर का ऐसा साथ सज्जा की सजाया गया था ध्रुव की आ, स्वागत के लिए। बोले हर घर में आ, आम के पत्तों से और मोतियों से और अनेक प्रकार के जल के मटकों से और दीप जलाए गए थे, इससे सजाया गया। तो बड़ा ही ट्रेडिशनल डेकोरेशन है देखिए। हाँ, आम के पत्ते ऑस्पिशियस माने जाते हैं, मोतियाँ और फिर जल के मटके और दीप जलाए गए थे। और जो शहर की दीवारें थी, शहर के बड़े बड़े द्वार थे, गेट्स थे, उनको गोल्डन ऑर्नामेंट से सजाया गया था। और जितनी स्ट्रीट्स थी, लेन्स थी, उनको अच्छे से साफ़ सफ़ाई करके चंदन से सुगंधित जल से छिड़का गया था वहाँ पे। तो ये सब सजावट थी। और जितनी भी महिलाएँ वो सब एकत्र हुई, वो ध्रुव को अत्यंत आशीर्वाद दे रही थी। जब ध्रुव उस मार्ग से जा रहे थे, ध्रुव के ऊपर फूल बरसा रही थी। और ये सब सुनते हुए ध्रुव महल में प्रवेश किए और ध्रुव महल में रहने लगे अपने पिता के आश्रय में। और बताया है ध्रुव जिस स्थान पे रहते थे उस स्थान की, उनके कमरे की सुंदरता बताई है। नजर डालते हैं कि महल की, सॉरी, जो ध्रुव के जो अंदर महल के अंदर कमरे थे उसकी सजावट कैसे थी। बोले जो पैलेस था उस पे जो बेड्स थे, बेडिंग्स बिल्कुल सॉफ्ट थी और उस पे पूरा जैसे कि दूध की झाग होती है ना सफेद, उतनी सफेद थी। और जो बेड्स थे वो किसके बने हुए थे? आइवरी के बने हुए थे और उस पे सोने की सजावट भी थी, गोल्ड। और जो चेयर्स और फर्नीचर थे वो गोल्ड के बने थे। और दीवारें थी वो मार्बल की बनी हुई थी और उस पे अनेक प्रकार के सुंदर मणि जड़े हुए थे।
और गार्डन्स, बहुत सुंदर सुंदर बगीचे थे और उस पे सुंदर पेड़ थे और उस पे बहुत ही मीठा गाने वाले, मीठी वाणी वाले पक्षी, कोयल इत्यादि थे, भंवरे भी थे और बहुत सारी लेक्स थी और उस लेक्स के जो सीढ़ियाँ होती है ना उसमें उतरने के लिए, जैसे आप देखते हैं नदियों में कुंड में घाट बने होते हैं, सीढ़ियाँ बनी होती बोले वो एमरल्ड के बने हुए थे और उस लेक्स में लोटस थे, हंस थे, बतख भी थी और जैसे जैसे ध्रुव बड़े हो रहे थे वो बहुत ही इंटेलिजेंट, बहुत ही मैच्योर और नागरिकों में उनका बड़ा प्रभाव था। सब नागरिकों में बहुत श्रद्धा हो गई उनकी बुद्धि पे, उनके समझ पे, एक्सपीरियंस पे। उत्ता उत्तानपाद ने देखा कि अब हमारे नागरिकों को हमारे बेटे पे पूर्ण श्रद्धा है। उन्होंने अपने मंत्रियों का अप्रूवल लिया और ध्रुव जी को राजगद्दी पे बिठा दिया और उत्तानपाद अपना पूर्ण जीवन भगवान विष्णु की उपासना के लिए, क्योंकि ध्रुव ने तो करी उपासना, अभी उत्तानपाद तो करनी चाहिए, वो वैराग्य लेके महल से निकल पड़े वन की तरफ। उस समय ध्रुव का विवाह भी नहीं हुआ था, ये सुंदर बात है। उत्तानपाद को इसकी इच्छा नहीं थी, अरे मेरे बेटे का विवाह देख के जाना है, मेरी इच्छा पूर्ण करनी है। उन्होंने देखा मेरा जीवन हो गया, मेरी इच्छाएँ पूर्ण कर ली, बेटा बड़ा हो गया, सब कुछ बेटे को सौंप दिया, अब समय पता नहीं कितना रह गया है, मुझे अपने मनुष्य जीवन को पूर्ण रूप से भक्ति में लगाना चाहिए। तो यहाँ पे देखते हैं महान राजा जो थे ना, ऐसे राज ऋषि, वो गद्दी को पकड़ के नहीं बैठते थे अपने अंतिम सांस तक। जैसे ही वो देखते थे एक उत्तम उत्तराधिकारी आ गया, वो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी देते और भगवान का आश्रय लेते, क्योंकि उनका एक ऊँचा स्पिरिचुअल गोल था जीवन में, इसलिए वो सभी भौतिक एक्टिविटी से डिटैच रहने को कभी भी रेडी थे। लेकिन डिटैचमेंट का ये मतलब नहीं कि वो इररिस्पॉन्सिबल थे। जब उनको उत्तराधिकारी मिला तभी जाते थे, नहीं तो पूरा ज़िम्मेदारी लेते थे। तो ऐसे राजाओं के जीवन को देख के हम जानते हैं कैसे एक बैलेंस बनाना चाहिए। उत्तर, तो अपने उत्तरदायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारियों एक तरफ, दूसरी तरफ वैराग्य, दोनों में बैलेंस बने रहना चाहिए। तो ये हम देखते हैं। तो उत्तानपाद ने वैराग्य ले लिया।